सो हेलो दोस्तों, नमस्कार। investmentclasses में आप सभी का दिल से बहुत बहुत स्वागत है। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉक के बारे में, उनसे जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ को हम डिटेल में कवर करेंगे। सो स्टॉक में से कोई भी स्टॉक आप लोगों के पास है किसी भी लेवल पे, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर देख लेना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो सबसे पहले हम बात करेंगे लक्ष्मी ऑर्गेनिक लिमिटेड के बारे में। सो लक्ष्मी ऑर्गेनिक में आज के दिन एक बहुत ही शानदार न्यूज़ निकल के आ, आ चुका है। सो उस न्यूज़ के ऊपर जाने से पहले अगर हम स्टॉक की कुछ परफॉर्मेंस की बात करें, जैसे कि आज के दिन, सो आज के दिन इन स्टॉक में हमें एक अच्छे खासे गिरावट देखने को मिला लगभग तीन परसेंट के आसपास। और अगर हम पिछले एक मंथ के परफॉर्मेंस की बात करें, सो आप देख पाएंगे निचले स्तर से जो इन स्टॉक में जो कुछ दिनों से कंसिस्टेंसी हमें रैली देखने को मिला था, कंसिस्टेंसी तो हमें तेजी देखने को मिला था, लेकिन दो दिन से कल और आज पिछले दो दिनों से इन स्टॉक में वो रैली रुक के हमें वो रैली नेगेटिव साइड में जाते हुए देखने को मिला। सो इसके पीछे का रीज़न है कि पिछले कुछ दिनों से लक्ष्मी ऑर्गेनिक लिमिटेड इन स्टॉक में हमें अच्छे खासे तेजी देखने को मिला लगभग तीस परसेंट के आसपास सिर्फ दस से पंद्रह दिनों में, और सडनली कल जाके ये रैली हमें रुकते हुए देखने को मिला और उसके बाद स्टॉक में एक अच्छे खासा करेक्शन होते हुए देखने को मिला। और ये करेक्शन कहाँ तक जा सकता है और स्टॉक में क्यों ये करेक्शन हो रहा है, वो रैली क्यों आपको रुकते हुए देखने को मिला, सो उसके पीछे का रीज़न क्या है, उस रीज़न के ऊपर जाने से पहले सबसे पहले हम उस कंपनी के जो आज के दिन एक शानदार न्यूज़ निकल के आ चुकी है उस न्यूज़ को हम कवर कर लेते हैं। और वो न्यूज़ है दोस्तों कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न। किसी भी कंपनी के लिए दोस्तों शेयर होल्डिंग पैटर्न एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता, होता है, तो उसको आपको गलती से भी मिस करना नहीं होता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि प्रमोटर ने कोई चेंजेस किया। तो प्रमोटर की अगर हम बात करें, आप देख पाएंगे प्रमोटर के पास जितने स्टेक थे seventy two point five zero percent के आसपास, हमें उतने स्टेक प्रमोटर इस बार भी होल्ड करते हुए देखने को मिले। साथ साथ अगर बात करें एफ एस की, कि एफ एस ने थोड़ा सा चेंजेस किया, तो एफ एस ने थोड़ा सा माइनस था, आप बोल सकते हो zero point zero two percent के आसपास स्टेक एफ एस ने इंक्रीज किया। और डी एस की बात करें तो सेम डी एस ने लगभग आप बोल सकते हो कि zero point one two percent के आसपास स्टेक डी एस भी हमें इंक्रीज करते हुए देखने को मिला। और पब्लिक की बात करें तो जितना इन दोनों ने माल खरीदा उतना ही पब्लिक हमें बेचते हुए देखने को मिला। तो इस बार की शेयर होल्डिंग पैटर्न कैसा है, तो आप एक पॉजिटिव शेयर होल्डिंग पैटर्न कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि इस टाइम पे जब स्टॉक अपने टॉप लेवल से साठ साठ परसेंट गिरा हुआ है टॉप लेवल से, और कुछ टाइम से कंपनी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिखा रहे, उस टाइम पे अगर कोई बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन बाय करते हैं, चाहे एफ एस या डी एस, तो भले वो माइनस स्टेक क्यों ना हो, तो उसे हम एक पॉजिटिव शेयर होल्डिंग पैटर्न ज़रूर कंसिडर कर सकते हैं। तो ये तो हो गया दोस्तों वो पॉजिटिव न्यूज़। अब चलते हैं हम उस स्टॉक के मोमेंटम के ऊपर, जो पिछले एक मंथ से इन स्टॉक में हमें जो पॉजिटिव मोमेंटम बना था और एक अच्छे खासा हमें रैली भी देखने को मिला दो सौ सत्तर से या फिर उसके भी नीचे लेवल से, मतलब आप बोल सकते हो बहुत ही निचले स्तर से दो सौ बीस के लेवल से जो स्टॉक में हमें कंसिस्टेंसी तेजी देखने को मिला, मतलब सिर्फ और सिर्फ दस से पंद्रह दिनों में स्टॉक में लगभग हमें थर्टी परसेंट के कमबैक देखने को मिला। और उसके बाद पिछले दो दिन ये रैली हमें रुकते हुए देखने को मिला और उसके बाद हमें एक डाउन ट्रेंड में स्टॉक जाते हुए देखने को मिला। सो उसके पीछे का रीज़न क्या है, और इसके पीछे का रीज़न है दोस्तों बहुत ही सिंपल, बहुत ही नॉर्मल रीज़न है, वो है दोस्तों टेक्निकल वाइज ग्राफ। जैसे कि आप देख पा रहे हैं दो सौ बीस या तीस लेवल से स्टॉक में जो रैली आप बोल सकते हो कंसिस्टेंसी हमने दिखा है, रैली ने बहुत ही शानदार रैली दिखा है। लगभग आप बोल सकते हो 220 के स्टॉक हमें लगातार तेजी के साथ दो तीन सौ तक भी जाते हुए देखने को मिला। कल के दिन ये स्टॉक लगभग लगभग 290 के आसपास इस लेवल को टच हमें करते हुए देखने को मिला। और आपको पता है जो 290 और जो 300 के लेवल है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंट लेवल है। एक बार नहीं दोस्तों, बहुत बार आपको ये स्ट्रॉन्ग, बहुत बड़े स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंट आपको देखने को मिल जाएगा, जिसको ब्रेक करना इस कंपनी के लिए, स्टॉक के लिए इस टाइम पे, मैं इस अगेन मैं इस चीज़ को रिपीट करूँ, इस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा आपको डिफिकल्ट होते हुए भी देखने को मिल सकता है। इस 300 के लेवल को अगर वो कंपनी ब्रेक कर देता है स्टॉक और उस पर सस्टेन करता है तो स्टॉक का अगला टारगेट आपको बहुत ही अप साइड का देखने को ज़रूर मिल जाएगा। लेकिन नो डाउट 300 के लेवल को ब्रेक करने के लिए कंपनी के लिए थोड़ा सा या फिर बाजार के लिए थोड़ा बहुत पॉजिटिविटी भी चाहिए। साथ साथ कंपनी के साइड से अगर इस बार कंपनी अच्छे नंबर दिखा दे, पॉजिटिव नंबर, तो स्टॉक में आपको गजब रैली ज़रूर देखने को मिल जाएगा। तो जो लोग सोच रहे थे कि स्टॉक में जो कुछ दिनों से तेजी बना हुआ था, 10 से 15 दिनों में जो 30-30% के हमें कमबैक देखने को मिला कंसिस्टेंसी, तो ऐसा क्या हो गया कि जिनके चलते स्टॉक में जो तेजी है हमें रुकते हुए देखने को मिला और उसके बाद स्टॉक हमें रिवर्स गियर मतलब डाउन साइड में आते हुए देखने को मिला। सो इसके पीछे का रीज़न क्या है? सो इसके पीछे का रीज़न कंपनी के साइड से कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं है। ये दोस्तों ये टेक्निकल के हिसाब से, ट्रेडिंग के हिसाब से ये सारी चीज़ें देखे जाते हैं। तो इस चीज़ को भी मैंने कवर कर लिया ताकि जो भी आपका कन्फ्यूज़ है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाए। तो इतना ही कहना चाहूँगा, जो लोग सोच रहे थे स्टॉक में जो तेजी आ रहा था कंटिन्यू, वो फिर डाउन साइड में आते हुए हमें क्यों देखने को मिला, ऐसा क्या हो गया था कल के दिन जिनके चलते स्टॉक में तेजी वाली मोमेंटम हमें नेगेटिव साइड में कन्वर्ट होते देखने को मिला। सो इसके पीछे का सिंपल रीजन है टेक्निकल वाइज ग्राफ। तो इसके चलते पैनिक करने की आपको बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और मैं आपको पहले बता दें, जिस कंपनी में आप जाते हो, ये वाले आप कंपनी आप देख पाएंगे, बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे सिर्फ स्टॉक को रैली देखी है, क्योंकि 180 पे लिस्टिंग हुआ, उसके बाद स्टॉक लगभग 628 तक जाते हुए देखने को मिला, 6 टू 8। आप खुद सोच सकते हो कितने परसेंट की रैली है। तो जब इतने रुपये के स्टॉक इतने रुपये तक जाएगा, वो भी कंसिस्टेंसी तेजी, तो नो डाउट नो डाउट आपको बताएं, इसी जो स्टॉक डेली बेसिस पे तेजी दिखाएगा उसी स्टॉक को न्यूज़ चैनल पे कवर किया जाएगा। जो भी चैनल को, जो भी स्टॉक को न्यूज़ चैनल पे कवर किए जाएंगे उन्हीं स्टॉक को आपको पता है रिटेल इन्वेस्टर बिना सोचे समझे जो स्टॉक भाग रहे कि चलो 180 के स्टॉक 280, 380, 480, 580, फिर जाके स्टॉक पे खरीद लिया। आपने खरीदा होगा तो थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट आपको करना आना चाहिए। फिर भी अगर हमने बाइंग किया तो कंपनी कोई ख़राब नहीं, बस एक ही इसकी पॉइंट है कि कंपनी एक mid cap small cap size की कंपनी है और जस्ट अभी अभी ये कंपनी बाजार में लिस्टेड हुआ। आप देख पाएंगे 21 में लिस्ट हुआ, 22 23, दो साल भी, दो साल हुए हार्डली कंपनी को। तो दो साल में आप ऐसे आइडेंटिफाई नहीं कर सकते हो कि कंपनी आने वाले लॉन्ग टाइम में अच्छा कर सकता है, नहीं कर सकता है। अच्छी बात है कंपनी के लिए, कंपनी बहुत ही शानदार हमें कंपनी के मैनेजमेंट देखने को मिल जाता है और उस मैनेजमेंट के पास 72% स्टेक जो कि हमें कॉन्फिडेंस दिलाता है। ऐसी छोटी कंपनी में अगर 50% से नीचे स्टेक होता है तो हम उसे एक नेगेटिव भी और फिर हमें और भी स्ट्रांगली स्टडी करना पड़ सकता है। तो पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैक्सिमम हमें शेयर प्रमोटर के पास से देखने को मिल जाते हैं। अच्छी कंपनी है डेफिनेटली होल्ड करने के लिए पिछले कुछ टाइम से कंपनी कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिखा रहे, जिनके चलते स्टॉक स्टॉक में जो गिरावट है वो हमें कंटिन्यू होते हुए देखने को मिले। तो अच्छी बात है कि स्टॉक में हमें कमबैक देखने को मिला अच्छे खासे, तो ये कमबैक आपको और भी कंटिन्यू होते देखने को मिल सकता है अगर कंपनी इस बार क्यू फोर के नंबर अच्छे दिखा दे। अगर क्यू फोर के नंबर अच्छे दिखा दे तो नो डाउट स्टॉक में आपको एक बहुत शानदार टारगेट भी ज़रूर देखने को मिल सकता है। जिनके पास भी है लॉन्ग टाइम के लिए आप ज़रूर कंटिन्यू करके चल सकते हो। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो fine organic limited. सो आज के दिन के परफॉर्मेंस की बात करें, ठीक है, हमें एक आध परसेंट की पॉजिटिविटी देखने को मिला, लेकिन अगर हम थोड़ा सा लंबे चार्ट पैटर्न की बात करें यानी कि सिक्स मंथ की परफॉर्मेंस थर्टी फाइव फोर्टी परसेंट के आसपास आपको गिरावट देखने को मिल जाएगा। और आप देख पा रहे हैं किस रफ्तार से स्टॉक में हमें रैली देखने को मिला, मतलब साढ़े चार सौ के स्टॉक, साढ़े चार हज़ार के स्टॉक सात हज़ार, साढ़े सात हज़ार के आसपास भी जाते देखने को मिला। उसके बाद इस लेवल से मतलब पिछले सिक्स मंथ से स्टॉक में हमें कंसिस्टेंसी प्रॉफिट बुकिंग या फिर कंसिस्टेंसी हमें गिरावट देखने को मिला। तो इस गिरावट के पीछे का रीज़न आप बोल सकते हो कि मैन ऑफ द मैच अगर आपको देना ही है किसी को तो आप इस कंपनी के जो एफ आई एस है उनको आप देख सकते हो, क्योंकि आप देख पा रहे हैं लगातार पिछले सिक्स मंथ से जो पहले जो लगातार बाइंग करते जा रहे थे वो फिर सिक्स मंथ से दिसंबर 2021 से आप देख पाएंगे लगातार हमें बिकवाली और बिकवाली करते देखने को मिला और वो वो सेलिंग अभी तक जारी होते देखने को मिला। पिछली क्वार्टर में जो था लगभग छः परसेंट के आसपास, जो कि इस बार डिक्रीज होकर लगभग पौने पाँच परसेंट के आसपास, मतलब इस क्वार्टर में भी जिसकी वजह से आपने देखा होगा कुछ टाइम से स्टॉक में और भी प्रेशर देखने को मिला, लगभग एक सौ एक परसेंट का स्टेक इस बार भी एफ आई हमें बेचते हुए देखने को मिला, जिनके चलते स्टॉक का जो प्रेशर है वो हमें और भी कंटिन्यू होते देखने को मिला। नहीं, नो डाउट इसके कंपेयर में अगर आप देखोगे तो डीएस में आपको कमबैक या फिर अच्छे खासे बाइंग देखने को जरूर मिल जाएगी, लेकिन एफ आई एस का इन्वॉल्वमेंट भी दोस्तों एक स्टॉक के लिए, स्टॉक के पॉजिटिविटी के लिए एफ आई एस का होल्डिंग इंक्रीज होना या फिर डिक्रीज होना बिल्कुल भी अच्छे संकेत नहीं है। सो इसका मतलब ये नहीं कि कंपनी बर्बाद हो जाएगी कि एफ आई एस लगातार निकलते जा रहा है तो मतलब स्टॉक बेचो बेचो, ऐसा गलती से मत करना दोस्तों, क्योंकि आप देख पा रहे हैं प्रमोटर की बात करें तो अभी भी 75% प्रमोटर के पास मैक्सिमम शेयर उन्हीं के पास है, मतलब वो एक भी परसेंट उन्होंने कोई भी चेंजेस नहीं किया। साथ ही साथ ये जो दोस्तों F I S D S की एक्टिविटी होता है इनमें आपको चेंजेस देखने को मिल जाएगा। आप देख पाएंगे पहले डी एस के पास थे कितने 14%, फिर वो बेचते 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 10% तक आया था, उसके बाद फिर वो खरीद रहे खरीद रहे और सेम पैटर्न पहले एफ I S increase करता था, अभी एफ I S माल बेच रहा है। तो इन दोनों में ups and down buying selling चलते रहते हैं, तो इसके चलते आपको कोई भी डिसीजन या फिर कोई भी पैनिक करने की ज़रूरत तो बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी की बात करें, कंपनी बहुत ही फैंटास्टिक, बहुत ही शानदार कंपनी है और इतने कोई भी कंपनी रिटर्न देगा पाँच पाँच साल में, पूरे पाँच साल भी नहीं होगा, जुलाई में आपको देखने को मिल जाएगा चार सौ, चार सौ, पाँच सौ, पाँच सौ परसेंट, तब जब स्टॉक अपना टॉप लेवल से फोर्टी परसेंट गिरावट होने के बाद, तो इतना मतलब चीज़ें तो मतलब इतना करेक्शन तो बनता ही है, और भी दस परसेंट गिरावट हो जाए तो भी ऐसे आपको पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। सो कंपनी से रिलेटेड एक छोटा सा पॉजिटिव न्यूज़ हमें आते देखने को मिला। सो इतने गिरावट होने के बाद भी इस स्टॉक को इस लेवल से बहुत सारे ब्रोकरेज हाउस बाइंग करने के रिकमेंड किए जा रहे हैं और आने वाले टाइम ये स्टॉक लगभग आपको छः हज़ार तक टारगेट दिखाते देखने को मिल सकता है, जो कि लगभग थर्टी सिक्स परसेंट के आसपास के अपसाइड के रिटर्न। तो क्या इनके चलते स्टॉक को फ्रेश बाय करें तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। अगर आपके पास है होल्ड और कंटिन्यू करना। इस टाइम पे अगर एवरेज करना ही है आपको तो प्लीज़ क्यू फोर के नंबर देखना, उसके बाद ही आप अपना डिसीजन लोगे। भले आपको एक भी शेयर एवरेज करना है तब भी आप क्यू फोर के अर्निंग देख लेना, एक भी शेयर फ्रेश बाइंग करना है, अभी तक अगर फ्रेश बाइंग नहीं किया तो क्यू फोर के नंबर देखना, उसके बाद ही अगर आप डिसीजन लोगे तो वो बेस्ट डिसीजन रहेगा। द नेक्स्ट स्टॉक है हमारा सो हेडविनी इंडिया लिमिटेड। पिछले सिक्स मंथ के परफॉर्मेंस की बात करें तो ट्वेंटी सिक्स परसेंट और जब से कंपनी लिस्टिंग हुआ एक अच्छे खासे डिसेंट रिटर्न बना के दिया स्टॉक ने। तो साथ साथ कंपनी के मैनेजमेंट ने ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को रिजल्ट के साथ साथ स्प्लिट की भी अनाउंसमेंट कर सकता है और स्प्लिट कौन सी रेशियो में होगा ये भी देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो प्लीज़ ट्वेंटी सिक्स अप्रैल को अगर ये स्टॉक आपके पास नहीं भी है तब भी इन स्टॉक का फोकस में जरूर रख सकते हो। सो वीडियो में कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।